कल दिन भर मैं वो पिजन को नहीं देखा। लगता है ये अंडे को छोड़कर चले गए। दो अंडे थे, अभी तो एक दिख रहा है और लगता है ये ख़राब हो गए हैं। और हो भी क्यों ना, कोई घोंसला तो नहीं बनाया, एकदम से मेरे बास्केट के अंदर अंडे छोड़े हैं। तो <laughs> मेरे प्लांट्स भी ख़राब हो गए। तो हेलो फ्रेंड्स, मैं हूँ मौसमी मिनी पार्क से और उम्मीद है कि आप सब बहुत अच्छे से होंगे, स्वस्थ होंगे और सेफ होंगे। तो फ्रेंड्स, आज मैं मेरे गार्डन में कुछ प्लांट्स है जो कि Dying Plants है बोल सकते हो, मरने लगे हैं और उसका कुछ खातिरदारी आज करने वाली हूँ। ये जो Begonia देख रहे हो, मैं तो सोच रही थी ये मर गए हैं, लेकिन अचानक मुझे नज़र आया कि इसमें न्यू ग्रोथ हो रही है और ये देख सकते हो रूट उस स्पॉट पे जो मिट्टी है उसमें चले गए थे। और ये एक अलग वैरायटी के Begonia. तो कुछ प्लांट्स मेरे पिछले विंटर के, जैसे कि ये calanchoe जो कि हाइब्रिड वाले कुछ खरीदे थे, सारे मरते मरते कैसे करके टिक गए हैं। इसका हालत थोड़ी अच्छा है, बाकी सब तो एकदम ना के बराबर है। ये देख सकते हो, ये एकदम सारे मर गए हैं, दो एक बचा है। तो देखते हैं इसको बचा पाऊँ या नहीं। और ये जो calanchoe, इसकी कटिंग मैंने इस पे लगा दी थी और इतने सारे प्लांट्स हैं मेरे गार्डन में और काफ़ी सारी जगहों पे लगा दी थी, लेकिन टेरेस खाली करना है इस चक्कर में कहाँ पे सारे हैं मुझे गुम हो गई है शायद। <laughs> और ये देखो gerbera, तो चलो इसका ट्रीटमेंट करते हैं। इस गमले में कुछ नस्टर्शियम के सीड पिछले साल के थे, वो मैंने लगा दिया था, अभी तक जर्मिनेट नहीं हुए।
तो देख सकते हो इस बास्केट्स में मैंने वो सारे प्लांट्स की रिपोर्टिंग की है और मिट्टी तो वही मिट्टी है जो कि मैंने पिछले वीडियो में दिखाया था। याद है ना कि इस बार मैंने कोकोपीट भी इस्तेमाल किया है और साथ में वर्मी कंपोस्ट, मिक्स्ड कंपोस्ट, सरसों की खली और साथ में मेरे गार्डन सॉइल, सब कुछ मिला के जो मिट्टी मैंने तैयार की थी उसी मिट्टी में मैंने ये सारे प्लांट्स की रिपोर्टिंग की है। और ये वो जो Begonia उसका छोटे छोटे कटिंग्स मैं नारियल शेल प्लांटर पे लगा दिया है। और जो रोज़ प्लांट की प्रूनिंग करा दी थी मैंने, देख सकते हो न्यू न्यू ग्रोथ इसमें। तो अभी मैं इस रोज़ प्लांट्स को खाद वगैरह डालने वाली हूँ। और मैंने काफ़ी सारे फ्रेंड्स को देखा है खंगर के ऊपर रोज़ प्लांट लगाते हुए, तो मैं भी सोच रही हूँ वैसा करूँ, लेकिन उतना साहस नहीं है मुझे। <laughs> फ़िलहाल मैं इस पे मिक्स्ड कंपोस्ट ही डालने वाली हूँ। और ये मेरे जो पिंक कलर के ओलिएंडर, वो बहुत बड़ा सा जो मेरे गार्डन में था उसका मैंने एकदम से प्रूनिंग करा दिया है और रिपोर्टिंग भी की है और साथ में कुछ कोलियस प्लांट्स की कटिंग्स भी ग्रो कर रही हूँ। और ये मेरे पुराने कोलियस के कटिंग्स जो अच्छे से चल रहे हैं। और कुछ देसी वैरायटी के calanchoe, उसका भी मैंने जगह जगह पे कटिंग्स लगा दिया है। और मेरे जो बैम्बू एक और निकले हैं, देख सकते हो, तीन बैम्बू थे और एक इस बार ग्रो हुई है तो चार बैम्बू हो गए। और ये सारे मेरे गार्डन में आने के बाद हुआ है। तो मुझे लगता है कि रिपोर्टिंग कर देने के बाद मेरे प्लांट्स फिर से अपने ग्रोथ पे आ जाएंगे। तो फ्रेंड्स आज के लिए इतना ही रखते हैं, फिर मिलते हैं नए वीडियो के साथ। Okay bye, tata.